साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल HADA VETS CLUB में। गाय भैंस की भूख बढ़ाना चाहते हैं तो यह तीन चीज़ें उसको रोज़ देना चालू कर दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि जो आपकी भैंस खली नहीं खा रही थी, चारा बहुत कम खा रही थी, शुक्ला बहुत कम खा रही थी, खली बहुत कम खाती है, बहुत ज़्यादा दुबली पतली हो गई है, लेकिन वह खाना नहीं खा रही है, लेकिन उसकी भूख नहीं बढ़ रही है। आप अच्छे से अच्छा खाना डाल देते हैं उसको, आप बरसिम डाल देते हैं, आप उसको चरी डाल देते हैं, अफ्रीकन चरी डाल देते हैं, कोई सी भी आप चरी, खली, दलिया, बांटा वगैरह जो भी खिलाते बहुत कम खाती है। तो दोस्तों यह जो मैं बता रहा हूँ, इस फार्मूले को यदि आप किसी भी गाय भैंस को दे देते हैं तो उसकी भूख दो गुना हो जाएगी। वह गाय जो खली नहीं खा रही थी वो दुगनी खली खाने लगेगी, कंकड़ पत्थर भी खा जाएगी यदि आपने यह देना चालू कर दिया है दोस्तों। तो जब वह ज़्यादा खाएगी तो उसका वजन बढ़ेगा। जब आपकी गाय भैंस भरपेट खाना खाएगी तो ज़्यादा दूध देगी। जब आपकी गाय भैंस भरपेट खाना खाएगी तो उसकी चमड़ी पर रंग आएगा। जब आपकी गाय भैंस खूब भरपेट खली, दलिया, बांटा वगैरह सब कुछ खाएगी तो एकदम से हष्ट पुष्ट रहेगी, एकदम से उसका वजन बढ़ेगा, फेंट बढ़ेगा, दूध बढ़ेगा और उसकी ताकत बढ़ेगी। किसके? भूख से। यदि उस भूख ही नहीं, उसको खाना नहीं खाता है पशु, गाय खाना ही नहीं खाती, उसको भूख ही नहीं लगती सही से, तो क्या फ़ायदा है? आप चाहे कितने भी रुपये का लाकर उसको खिला दे, कितना भी कैल्शियम खिला दो, सब कुछ खिला दोगे, कुछ भी नहीं होगा, ना दूध बढ़ेगा, ना फैट बढ़ेगा, ना वजन बढ़ेगा, ना हीट पे आएगी, ना गैबिन ठहरेगी। ये सब समस्या होती है उसकी भूख के कारण। तो दोस्तों अभी तक आपने यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले HADA VETS CLUB को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और फिर लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिए, लाइक जरूर करिए। दोस्तों गाय भैंस की भूख बढ़ाना कौन नहीं चाहता। यदि गाय भैंस की भूख बढ़ेगी तो गाय अच्छा चारा खाएगी, अच्छी खली खाएगी और हमारी गाय अच्छा दूध देगी। सबसे बड़ा फायदा हमारा यही है। यदि आप समय रहते उस पशु को देख लेते हैं तो आप उसकी भूख बढ़ा सकते हैं और भूख बढ़ाकर फिर आप उस गाय भैंस को एकदम से मोटी कर सकते हैं। दोस्तों उसके लिए जहां पर भी आपको ऐसा कोई गाय भैंस, यदि आपके घर पर कोई ऐसी भैंस है, कोई ऐसी पड़िया या कोई ऐसी बकरी है या कोई ऐसी जोटी या कोई ऐसी कटड़ी है जो कम खाती है, खाती तो है लेकिन खली भी कम खाती है, दलिया भी कम खाती है, हरा चारा भी कम खाती है, सूखा चारा भी कम खाती है, पानी भी कम पीती है, तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक काम हर पशु मालिक को करना पड़ेगा। यदि यह काम नहीं करोगे तो बहुत बड़ा पछताओगे। आपको सबसे पहले उस गाय भैंस की डीवर्मिंग करवाना बेहद ज़रूरी है। बिना डीवर्मिंग के आपका कोई भी फार्मूला न तो काम करेगा, आप चाहे कितने भी पैसे का उस गाय भैंस को खिला देंगे कोई भी लाभ नहीं होने वाला है। इसीलिए आप उस गाय भैंस जोटी कटड़ी पड़िया को सबसे पहले आप डीवर्मिंग की आप टेबलेट दे सकते हैं या आप उसको लिक्विड फॉर्म में या पाउडर फॉर्म में बहुत सारे डीवर्मिंग के मार्केट में प्रोडक्ट अवेलेबल है। आप कोई सा भी एक प्रोडक्ट लाकर उस गाय भैंस को सुबह खाली पेट या तो बेंडिकाइंड दीजिए नीलजान से दे सकते हैं और डीवर्म टोटल। इनमें से कोई सी भी एक दवा लाकर अपने पशु को सुबह खाली पेट खिला दीजिए एक बार। जब यह दवा दे दी, इस दवा को देने के बाद अब शुरू करते हैं हम हमारा खास फार्मूला कि हमें गाय भैंस की भूख बढ़ाने के लिए उस फार्मूले में कौन-कौन सी चीज़ें डालना है।
इस फार्मूले में दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर हमारे घर में रखी तीन चीज़ें लेंगे और एक दवा हम मार्केट से ख़रीद कर लाएंगे, क्योंकि मार्केट से ख़रीदी हुई दवा की भी हमें यहाँ पर आगे ज़रूरत पड़ेगी। घर से हमें क्या-क्या लेना है? आपके घर में रखा मीठा सोडा, आपके घर में रखी हल्दी और आपके घर में रखा नमक। ये तीन चीज़ें हमें अपने घर में से लेना है। अब बात करें रोज़ हमें पशुओं को कितना कितना देना है। दोस्तों आप 50 ग्राम मीठा सोडा लीजिए, 50 ग्राम आपको नमक लेना है और 20 ग्राम आपको हल्दी लेना है। यह तो तीनों चीज़ें हमें घर से लेनी है। इसके अलावा आपको मार्केट से दोस्तों एक किसी भी कंपनी का आपको लिवर टॉनिक लाना है। आप चाहे तो लिवली वन जीरो वन ला सकते हैं, ब्रूटोन ला सकते हैं, लिवोटास और हेपावेज। आप किसी भी कंपनी का मार्केट से एक लीटर का लिवर टॉनिक आपको खरीद कर लाना है। हमें क्या करना है, 50 ग्राम हमने मीठा सोडा लिया है, 50 ग्राम हमने नमक लिया है, 20 ग्राम हमने हल्दी ली है और उसके अंदर हम क्या करेंगे, जो लिवर टॉनिक है यह हम 100 एम एल उसके अंदर मिक्स करके पशु को सुबह खाली पेट हम यह पिला देंगे। आप सोचेंगे कि मेरी भैंस गाभिन है, क्या उसको मैं दे सकता हूं? तो बिल्कुल दे सकते हैं, लेकिन इसमें आपको एक बदलाव करना पड़ेगा, अन्यथा आपकी भैंस का बच्चा बाहर निकल जाएगा और आपकी भैंस का अबॉर्शन हो जाएगा। ये जो मीठा सोडा है दोस्तों, ये आपको अपने गाभिन पशु को नहीं देना है। जो पशु दूध दे रहे हैं, जो पशु ब्याए हुए हैं, या जो कटड़े कटड़िया हैं, या जो बुल है, उसको आप मीठा सोडा दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यदि आपकी गाय गाभिन है या भैंस गाभिन है, उसको आपको मीठा सोडा नहीं देना है। उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, 50 ग्राम नमक, 20 ग्राम हल्दी और 100 एम एल आपको लिवर टॉनिक, ये तीनों चीज़ें जो गाभिन भैंस है यदि वह भी कम खा रही है, वह भी दुबली पतली हो रही है दोस्तों, तो यह फार्मूला उसकी भूख बढ़ाने के साथ साथ उसके दूध को बढ़ाएगा, उसके वजन को बढ़ाएगा, उसकी चमक को बढ़ाएगा, उसकी हाइट को बढ़ाएगा, जो पानी कम पीती है उसकी पानी पीने की क्षमता को बढ़ाएगा। तो दोस्तों जो भी पशु की आप भूख बढ़ाना चाहते हैं, यदि जो पशु गाभिन नहीं उसको तो आपको मीठा सोडा, नमक, हल्दी और लिवर टॉनिक ये चारों चीज़ें देना है। जो पशु गाभिन है उसको हम क्या करेंगे, मीठा सोडा नहीं देकर 50 ग्राम नमक, 20 ग्राम हल्दी और 100 एम एल या 100 ग्राम आप उसको लिवर टॉनिक रोज सुबह सुबह दे सकते हैं। लेकिन एक बात का और आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जिस पशु का आप मीठा सोडा दे रहे हैं, नमक दे रहे हैं, हल्दी दे रहे हैं और लिवर टॉनिक दे रहे हैं, इसमें से आपको क्या करना है, एक दिन देना है, तीन दिन बंद रखना है और फिर एक दिन देना है। आपको ऐसे मीठा सोडा देना है। मीठा सोडा किसी भी पशु को हम रेगुलर नहीं देंगे, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि पशु को हम मीठा सोडा एक दिन दिया, फिर तीन दिन बंद करेंगे, फिर एक दिन देंगे। मान लीजिए आपने एक तारीख को अपने गाय भैंस को मीठा सोडा दिया है, दो तारीख को नहीं देंगे, तीन तारीख को नहीं देंगे, चार तारीख को नहीं देंगे, फिर पाँच तारीख को हम मीठा सोडा देंगे। बाकी जो चीज़ें लिवर टॉनिक है, नमक है, हल्दी, ये आप रेगुलर दे सकते हैं, किसी भी पशु को दे सकते हैं, गाभिन को दे सकते हैं, दुधारू पशु को दे सकते हैं, झोटे को दे सकते हैं, कटिया को दे सकते हैं, बचिया को दे सकते हैं। किसी भी गाय भैंस को यदि आप देते हैं तो उसकी भूख, दूध, वजन, फैट सब कुछ बढ़ेगा दोस्तों। और जो पशु आपका कम खा रहा था, दाना बाटा चारा नहीं खा रहा था, हरा चारा कम खा रहा था, सूखा चारा कम खा रहा था, अब वह पशु पेट भरकर चारा खाएगा, बाल्टी भरकर दूध देगा, एकदम से मोटा ताजा ताकतवर हो जाएगा। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो, ज़्यादा से ज़्यादा पशु मालिकों तक इस वीडियो को शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.